हेलो दोस्तों, welcome to study universe Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 5 मई 2019 और यह हमारी 146वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। दोस्तों, आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जो प्रीवियस डे का है, इसका आंसर आप टिक करके दें। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में किस भारतीय को फ्रांस ने सर्वोच्च सम्मान से नवाजा है? तो इसका सही ऑप्शन है ए एस किरण कुमार। भारत के ए एस किरण कुमार को फ्रांस ने सर्वोच्च सम्मान से नवाजा है। दोस्तों, इन्हें फ्रांस ने अपने सर्वोच्च सम्मान Chevalier de l'Ordre National de la Legion Honour प्रदान किया है। दोस्तों, फ्रांस ने इस अवार्ड की स्थापना 1802 में की थी और नेपोलियन बोनापार्ट ने इसकी स्थापना की थी। दोस्तों, आपको बता दें ए एस किरण कुमार इसरो के पूर्व चेयरमैन हैं। ये 2015 से 18 तक चेयरमैन रहे हैं। आपको बता दें 2014 में पद्मश्री से भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। तो इतना आपको ए एस किरण कुमार के बारे में याद रखना है। दोस्तों, अब बात आई है फ्रांस की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह फ्रांस को दर्शाती है। फ्रांस की राजधानी है पेरिस, करेंसी है यूरो और फ्रांस के राष्ट्रपति हैं इमानुएल मैक्रोन। तो दोस्तों, इतना आपको फ्रांस के बारे में याद रखना है। हाल ही में कौन बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की पहली महिला निदेशक बनी है? तो इसका सही ऑप्शन है एम राजश्री व्यास। हाल ही में M Rajshree Vyas Bombay stock exchange की पहली महिला निदेशक बनी हैं। दोस्तों, आपको बता दें बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है और अभी हाल ही में ये विश्व का 10वां सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज मार्केट है। आपको बता दें इसकी स्थापना 1875 में की गई थी और हेडक्वार्टर है मुंबई में। एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें, 5000 कंपनियां लिस्टेड हैं इस बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में। तो इतना आपको इस स्टॉक एक्सचेंज के बारे में याद रखना है। जलवायु आपातकाल लागू करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा बना है? तो इसका सही ऑप्शन है यूनाइटेड किंगडम यूके। हाल ही में जलवायु आपातकाल लगाने वाला विश्व का पहला देश बन गया है। हाल ही में ग्रेटा थनबर्ग ने ब्रिटिश कानून निर्माताओं को पर्यावरण में अधिक कार्य करने की मांग की थी और इसी को देखते हुए जलवायु आपातकाल लागू करने की घोषणा की गई है।
दोस्तों, अब ये घोषणा यूके ने की है तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह है यूनाइटेड किंगडम को दर्शाती है। राजधानी है लंदन, करेंसी है पाउंड, मोनार्च हैं एलिजाबेथ द्वितीय और यूके के प्रधानमंत्री हैं थेरेसा मे। तो दोस्तों, इतना आपको यूके के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में थाईलैंड के राजा कौन बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है महावाजीरालेकॉर्न। ये हाल ही में थाईलैंड के राजा बने हैं। इनकी राजतिलक की तैयारी हाल ही में शुरू हुई है। 2016 में यहाँ के राजा का निधन हुआ था और महा अब नए राजा होंगे। ये अक्टूबर तक अपनी राजगद्दी संभालेंगे। दोस्तों, अब बात आई है थाईलैंड की, तो आपको मैप में थाईलैंड के बारे में बता दें। मैप में ये जगह है थाईलैंड को दर्शाती है। थाईलैंड की राजधानी है बैंकॉक, करेंसी है बाहत और थाईलैंड के प्रधानमंत्री हैं प्रायुत चा ओचा और ये महावाजीरालेनकॉर्न हाल ही में थाईलैंड के राजा बने हैं। तो इतना आपको थाईलैंड के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसे अमेरिका का सर्वोच्च सम्मान दिया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है टाइगर वुड्स। हाल ही में टाइगर वुड्स को अमेरिका का सर्वोच्च सम्मान दिया जाएगा। टाइगर वुड्स एक गोल्फर हैं और ये यूएसए के सर्वोच्च सम्मान प्रेसिडेंट मेडल ऑफ फ्रीडम से सम्मानित किए जाएंगे। आपको बता दें, इस सम्मान को पाने वाले ये फोर्थ गोल्फर हैं। तो दोस्तों, इतना आपको अमेरिका के सर्वोच्च सम्मान के बारे में याद रखना है। हाल ही में किसे वित्त आयोग की सलाहकार परिषद का सदस्य चुना गया है? जिसका सही ऑप्शन है कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम। हाल ही में कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम को वित्त आयोग की सलाहकार परिषद का सदस्य चुना गया है। ये केंद्र सरकार के मुख्य आर्थिक सलाहकार भी हैं और ये वित्त आयोग के हाल ही में बारहवें सदस्य बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब विश्व हास्य दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है पाँच मई। हाल ही में पाँच मई को विश्व हास्य दिवस मनाया गया है। दोस्तों, यह दिवस पूरे विश्व में मई माह के पहले रविवार को मनाया जाता है विश्व हास्य दिवस। आपको बता दें, इसकी शुरुआत भारत से की गई है और 10 मई उन्नीस सौ अंठानवे को मुंबई से पहला विश्व हास्य दिवस मनाया गया था। तो इतना आपको इस हास्य दिवस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस भारतीय ने अली अलेयेव इंटरनेशनल चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है बजरंग पूनिया। हाल ही में बजरंग पूनिया ने अली अलेयेव इंटरनेशनल चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। दोस्तों, ग्यारह दिन के अंतर्गत इनका यह दूसरा मेडल है। इससे पहले इन्होंने एशियन चैंपियनशिप में भी गोल्ड मेडल जीता था। आपको बता दें, पैंसठ किलोग्राम वर्ग में बजरंग पूनिया विश्व के नंबर वन खिलाड़ी हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस शहर में राष्ट्रीय कूड़ो प्रतियोगिता रखी गई है? तो इसका सही ऑप्शन है सतना। हाल ही में सतना में राष्ट्रीय कूड़ो प्रतियोगिता रखी गई है। Koodo international federation of India द्वारा यह दसवीं प्रतियोगिता रखी गई है। इस फेडरेशन के चेयरमैन हैं एक्टर अक्षय कुमार। दोस्तों, अब बात आई है सतना की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट सतना के बारे में बता दें। चूना उद्योग और सीमेंट उद्योग के लिए विश्वविख्यात है सतना। रीवा संभाग का एक जिला है सतना। दोस्तों, चित्रकूट जहां श्री राम भगवान ने अपना वनवास का कुछ समय बिताया था, यह सतना जिले में ही स्थित है। सतना के चित्रकूट में कामदगिरी पर्वत, हनुमान धारा, सीता रसोई, गुप्त गोदावरी आदि प्रमुख दार्शनिक स्थल हैं। दोस्तों, सतना में ही मैहर स्थित है, जहां मां शारदा का मंदिर है। इसे भारत सरकार द्वारा पवित्र नगर घोषित किया गया है। मैहर में ही उस्ताद अलाउद्दीन खां संगीत अकेडमी की स्थापना की गई है। दोस्तों, भरहुत चौक अशोक स्तूप की खोज अलेक्जेंडर कनिंघम ने की थी, यह भी सतना में ही स्थित है। मझगांव में हीरे का भंडार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश की पहली खाद्य और औषधि की हाईटेक लैब कहाँ बनाई गई है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। भोपाल में यह खाद्य और औषधि की हाईटेक लैब बनाई गई है। दोस्तों, अब बात आई है भोपाल की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भोपाल के बारे में बता दें। Madhya Pradesh की राजधानी है भोपाल और झीलों के शहर के नाम से भी भोपाल को जाना जाता है। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान भी भोपाल में ही स्थित है। Madhya Pradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व भोपाल में ही है। राष्ट्रीय विधि अकेडमी की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में भोपाल में की गई थी। ताजुल मस्जिद, जो देश की सबसे बड़ी मस्जिद है, यह भोपाल में ही स्थित है। दोस्तों, विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र भोपाल में ही लगाया गया है। प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क भोपाल में ही बनाया गया है। दो और तीन दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी की रात को भोपाल में मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण हजारों मौतें हो गई थीं। तो दोस्तों, इतना आपको भोपाल जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का पहला रामायण म्यूजियम कहाँ बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है ओरछा। ओरछा में देश का पहला रामायण म्यूजियम बनाया गया है। दोस्तों, भगवान राम से जुड़ी हर एक जानकारी इस रामायण म्यूजियम में दी जाएगी। दोस्तों, आपको बता दें, ओरछा हाल ही में Madhya Pradesh का नवनिर्वाचित जिला, जिसका नाम है निमाड़ी, उसमें आता है। तो इतना आपको ओरछा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्राम सभा की शुरुआत करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है Madhya Pradesh. Madhya Pradesh ग्राम सभा की शुरुआत करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। दोस्तों आपको बता दें, ग्राम सभा में पंच सरपंच एक जगह बैठकर सभाएं आयोजित करते हैं। दोस्तों अब बात आई है Madhya Pradesh की, तो आपको मैप में Madhya Pradesh के बारे में बता दें, मैप में ये जगह है Madhya Pradesh को दर्शाती है। Madhya Pradesh की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री हैं कमलनाथ और Madhya Pradesh की राजधानी है भोपाल। तो दोस्तों इतना आपको Madhya Pradesh के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर Madhya Pradesh और वर्ल्ड के इंटरेस्टिंग फैक्ट को लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार, हैव अ नाइस डे।